नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VK TULL channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे छोटे से तरीके के बारे में जिससे आप चाहें तो पाँच रुपये लागत में आप सामान, पाँच रुपये लागत में सामान बेच करके आप रोजाना दो घंटे में पाँच सौ रुपये तक कमा सकते हैं, उससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। दोस्त ये जो वीडियो मैं आप इस जो बनाने वाला हूँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं ये भी बताने वाला हूँ कि किस तरह से जिस लागत को पाँच रुपये मैं बता रहा हूँ, अगर आपका अगर उसमें उससे अगर अच्छा क्वालिटी का भी अगर बनाते हैं, अगर छः रुपये भी लागत लगता है तो उसको किस तरह से आप उस वही क्वालिटी बना करके कम लागत में, पाँच रुपये का अगर लागत है तो चार रुपये में और छः रुपये का लागत है तो पाँच रुपये में कैसे कम करके अपना लागत और ज़्यादा भी फायदे कमा सकते हैं। दोस्तों चलिए आज इसी वीडियो में बात करेंगे और आपको पूरे विस्तार से ये समझाएंगे कि इस इस आइडिया को, इस बिजनेस आइडिया को करते बहुत लोग हैं, लेकिन अगर आप कुछ नया करना चाहते हैं, अगर आप अपना इनकम और बढ़ाना चाहते हैं तो ये तरीका आप ज़रूर अपनाइए। दोस्तों मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद इस वीडियो को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और आपके साथ मैं बता रहा हूँ। तो दोस्त चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ये बिजनेस कौन सा है। दोस्तों ये बिजनेस है बर्गर बेचने का। सिर्फ मैं बर्गर का बात कर रहा हूँ, चाउमीन का मैं आपको बात ही नहीं बता रहा, सिर्फ मैं बर्गर की बात आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। यही वीडियो मेरा बहुत ज़्यादा लंबा होने वाला है, इसलिए मैं सिर्फ बर्गर के टॉपिक पर मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों आप बर्गर बनाते हैं, निश्चित तौर पर आप उसमें सारा जो भी मटेरियल डाला जाता है उसको डालते हैं और उसको बनाने में लगभग पाव रोटी अगर डेढ़ रुपये, बड़ा वाला जो पाव रोटी होता है वो अगर फुटकर में अगर दो रुपये में मिलता है तो थोक में लेते होंगे तो एक रुपये पचास साठ सत्तर अस्सी पैसे में आपको मिलता होगा। लेकिन जो मैं तरीका आपको बताने वाला हूं उसमें अगर आपको कुल मिलाकर अगर पाँच रुपये अगर खर्च लगते हैं बर्गर एक पीस बनाने के लिए, तो दोस्त दोस्तों मैं ये जो आंकड़ा बता रहा हूँ इसका जरूरी नहीं है कि पाँच रुपये लगता है, हो सकता है छः रुपये लगते हो या चार रुपये लगते हैं, मतलब कम ज़्यादा लगता है। लेकिन मैं जो तरीका ये चीज़ पे फोकस करने वाला हूँ, जो मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि आप अपना उसमें लागत किस तरह से और कम करके उसमें आप ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। मान लीजिए अगर पाँच रुपये अगर लागत लगता है तो आप उसको दस रुपये पीस बेचते हैं तो आपको आपको पाँच रुपये मुनाफा होता है। अगर मान लीजिए दो घंटे आप बर्गर लगाते हैं तो ये आप ऐसे ही अंदाज़ा लगा लीजिए अगर सौ कस्टमर आते हैं तो पाँच सौ रुपये आप कमा लेते हैं, सौ कस्टमर आते हैं तब। लेकिन जो मैं आइडिया बताने वाला हूँ, जो मैं बात बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ये बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से पाँच रुपये अगर लागत लगता है तो उसको चार रुपये लगा सकते हैं, किस तरह से चार रुपये लागत लगा सकते हैं और दस रुपये में ही आप सामान बेच सकते हैं। दोस्तों आपको कम क्या करना है, किस तरह से करना है, सबसे बात पहले बात ये मैं बता दूं। दोस्तों आपको क्या करना है कि अगर आप उसमें जो प्याज डालते हैं या जो भी उसमें मटेरियल डालते हैं, जाहिर सी बात है अगर उसमें आप कमी करेंगे तो निश्चित तौर पे वो लोग उसको अच्छा नहीं समझेंगे और लोग खरी, कम खरीदेंगे, बोलेंगे मटेरियल डालो। तो दोस्त आपको ये सब काम कम नहीं करना है, ये चीज़ आप उसमें डालते ही डालते रहना है, जो भी आप डालते हैं इस बर्गर में, जो भी आप मटेरियल डालते हैं। लेकिन दोस्त आपको कर क्या सकते हैं ये आप पहले सोचिए। आप ये कर सकते हैं कि मान लीजिए कि अगर आप उसमें जो आग जलाते हैं तेल में उसको छानते हैं, तो दोस्त जो आग जलाते हैं उसका आप खर्चा कम कर सकते हैं, जो मैं अपने आइडिया से बता रहा हूँ। हो सकता है कि आप अगर आपके पास और ज़्यादा दिमाग हो तो और कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन जितना मैं समझता हूँ आप उसका जो आग का खर्च है, जो गैस आप खरीद कर लाते हैं, जो गैस उसमें यूज करते हैं, उसका आप खर्च जो है, उसका जो मान लीजिए अगर एक किलो गैस खरीद करके लाते हैं अस्सी नब्बे रुपये या साठ सत्तर रुपये में, जो भी रेट हो, दोस्त आप क्या करें कि उसको मैं कुछ आपको क्लू बताने वाला हूँ, उस तरीके से आप उस उस प्रकार से अगर यूज करें तो उस पर आप आराम से छान सकते हैं। तो दोस्त मैं सबसे पहले ये बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको गैस को यूज नहीं करना है, मैं बता रहा हूँ आपको क्या करना है, क्योंकि गैस महंगा पड़ता है, अगर सस्ते में आपको काम चलाना है वो बात मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों आप मैं इसको जो ये ये दिखा रहा हूँ, जो ये देख रहे हैं ये टीन है, ये इसको इस टीना कहा जाता है, हमारे यहाँ इसको टीना कहा जाता है। आप इसको ध्यान से देख सकते हैं। तो दोस्त आपको क्या करना है मैं इसके बारे में पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ। दोस्तों जो मैंने आपको चीज़ दिखाया वो टीना था। जैसे मान लीजिए अगर पाँच लीटर या दस लीटर का जो रिफाइन खरीदते हैं या तेल तेल नहीं रिफाइन अगर खरीदते हैं तो उसका एक केनी आता है, टीना का केनी होता है। जी हाँ मेरे दोस्त, ठीक उसी प्रकार से अगर केनी मिलता है तो केनी खरीदना है। अगर टीना जो मैंने आपको दिखाया, चद्दर जो थोड़ा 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 मोड़ा मतलब ऊपर रखने के लिए लगाया जाता है, घर के ऊपर लगाया जाता है, घास फूस का घर होता है उसके साथ लगाया जाता है, या दीवार चला करके उसके साथ लगाया जाता है, उसको टीन का चद्दर कहा जाता है। जी हाँ मेरे दोस्त, टीन का चद्दर जो है, जो आपने मैंने बताया अभी कि रिफाइन का जो पाँच दस लीटर वाली केनी आती है टीने की, ठीक उसी तरह से टीन के चद्दर को या रिफाइन की केनी को आपको खरीद लेना है। और दोस्त उसमें थोड़ा सा होल कर देना है किसी किनारे नीचे के तरफ, और उसमें आग जलाना है। जी हाँ मेरे दोस्त, उसमें आग जलाने के लिए रख देना है। और ऊपर आप जो सामग्री रखते हैं छानने के लिए बर्गर को, जैसे मान लीजिए कढ़ाई हो गया, छनौटा हो गया, वो सामान उस पर ऊपर सेट कर देना है। नीचे से आप आग जलाएंगे, ऊपर आराम से आग आएगा। और दोस्त मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पाँच रुपये किलो अगर लकड़ी मिलती है, लकड़ी अगर, तो समझ लीजिए कि अगर आप अस्सी रुपये किलो गैस भराते हैं, पाँच रुपये किलो लकड़ी मिलती है, तो अगर उतने रुपए का अगर लकड़ी खरीदते हैं तो आराम से आपका हफ्ता दिन निकल जाएगा, हफ्ता दिन तक आप कमा सकते हैं। लेकिन एक किलो गैस आप भराते हैं तो मुश्किल से दो से तीन दिन चल जाए, वही बहुत बात है। तो दोस्त ये जो आइडिया है, अब आपके मन में एक सवाल और भी होगा कि हम लकड़ी कहाँ मिलेगा, लकड़ी कहाँ से लाएंगे। दोस्तों आप शहर में रहते हैं या गाँव में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, आरा मशीन तो आपके पास पता है कि लाइसेंस वाले आरा मशीन कहीं भी होते हैं, क्योंकि लकड़ी की चिराई होती है, लकड़ी के कई सामग्री बनते हैं, घर का सामान, किचन का सामान, हर चीज़ बनता है लकड़ी का। तो दोस्त वहाँ से आप खरीद सकते हैं। और दूसरी बात ये, अगर कारपेंटर का दुकान है, गांव में रहते हैं, कारपेंटर का दुकान है, वहाँ भी टुकड़े टुकड़े जो लकड़ियाँ होती है, छोटी छोटी लकड़ियाँ, वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं और आराम से खरीद करके अपना बिजनेस ये छोटा सा कम लागत करके, बर्गर अगर पाँच रुपये लागत है तो चार रुपये लागत लगा करके आप आराम से चाहें तो इस बिजनेस को कर सकते हैं। जो मैंने तरीका आपको बताया कि आप किस तरह से अगर टीना का एक चद्दर खरीद करके उसको एक चारों तरफ से मतलब गोल करके या चार कोना बना करके ऊपर आप चाहें तो कढ़ाई रख करके नीचे थोड़ा सा होल करके आप चाहें तो उसमें आग जला करके अपना लागत कम करके बेच सकते हैं, सामान बना सकते हैं।
दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं ये भी बताने वाला हूँ, आप जिस तरह से नेचुरल खेती लोग करते हैं गांव में, नेचुरल खेती अभी लोग करते हैं, कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग केवल अंग्रेजी खेती के बारे में, अंग्रेजी खाद ही डालना जानते हैं। आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप नेचुरल खेती के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानिए और आप गांव में रहते हैं तो नेचुरल खेती कीजिए और अपने धरती माता को, अपने जगह ज़मीन को, मिट्टी को केमिकल मुक्त कीजिए। तो दोस्त ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए आपको व्यवसाय करने के लिए पशु पालने होंगे, तभी जाके आप खाद का उपयोग करेंगे। और खाद खरीद करके जब नहीं डालना पड़ेगा, निजी घर पे खाद रहेगा तो दोस्त आप आराम से उसको दे करके खेत में डाल करके खाद को आप नेचुरल खेती की ओर एक कदम बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे। लेकिन अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।